नमस्कार दोस्तों मैं श्मान सिंग एक बार फिर सब्सक्राइब करता हूं अफ नई इस योडिक चनल में दोस्तों कासम बात करने वाले हैं सीगे डिटा टाइप्स के बारे में और आगे पूर डिटा वाइस टाइप्स को समझेंगे जानेंगे सीखेंगे उससे जुरूरी सुसरा यह है कि आप लोगों ने अगर मेरेचल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज एक बात करने वाले डिटाइप्स क्या होता है तो H variable in C has associated data types as data types require a different amount of memory and has some specific operations which can be performed over it यानि कि हम जानते हैं कि computer जो होता है वो सभी data's को 0 और 1 की form में अपनी memory में store करता है और हम इनी 0 और 1 की कडियों की living को समझते हैं जैसे कि character में, integer में, image की रूप में तो इसलिए किसी भी प्रोग्राम में किसी भी question का nomination करते हैं computer को यह पता जबरी होता है कि उस नाम से जानी जाने वाले जासी किस प्रकार से प्रतान की जाती है तो simply हम आप समझ गया होगे, data types के होता है data types में विसी चार types of fundamental types के इन वाले रहते हैं तो पहला था बेस ही दूसर गटर है, तीसरा होता है enumeration, enumeration को officially हम किस नाम से जानते हैं आपको बता दे enumeration में user defined red type होता है लेकिन मैंने यहाँ पर इसको लिया नहीं है, लेकिन enumeration से ही start गया है तो कोई बात में आप आगे चलते हैं अब आगे चलने के बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि different data types also have different ranges up to which they can store numbers these ranges may vary from compiler to compiler below list of ranges along with the memory requirements and format specifiers on the key to bit GCC compiler यानि कि different different data types के पांच different different ranges की values को store करने की capacity होती है और यह range compiler से compiler को interact कराती है जो कि अभी हम लीचे slide में देखेंगे और इन values को store करने के लिए अला गलग तरह से memory के requirement होती है, 1 bit, 2 bit, 4 bit, 8 bit तो हम इसके बाले में आगे जाने हैं तो built-in और basic data types यानि कि पहली जो variety होती है built-in और basic data types उसको में जाने में built-in में क्या होता है integer type है integral type में दो values आती है और दुसरा है wide built-in data types यानि कि पहले से ही बनाया या होता है किसरी होती है floating type तो हम हम बात करता है integral type में तो आप आके बढ़ते है अब हम बात करें briefly int के बारे में and int variable is used to store and integer यानि कि अगर हम बात integer की करें यह वह प्रकार का डेटा है जो कि पूर्ड मान यानि 10, 20, 25, 25, 35 ऐसे डिपेट करता है और इस मान्यों को यह store करता है यह टाइप इस टाइप का डेटा मेमोरी में दो बैट जगा लेता है अगर दूसरा आता है character अगर बात character की करें the most basic data type in C it stores a single character and requirement a single byte of memory in almost all compiler यानि कि सभी compiler में जा करता है यह data type ते character question करता है जैसे A, B, C यानि कि Z तक यह जो होता है character यह memory में एक byte data को store करता है और यह हमें सब single code के साथ यानि कि single code के साथ प्रयोग किया जाता है तो अब बात करते हैं float की float data 4 byte जगा लेता है it is used to store decimal numbers numbers with floating point value with simple precision तो यहतना float के हाने में बात के हम आगे बढ़ते हैं double double जो होता है यह 8 byte जगा लेता है decimal point data का फीद बड़ा होता है और उसे double type data के दर्गत परिविशिक के लाता है तो इसके बारे में इसमें इसमें जगा देख लें it is used to store decimal numbers number with floating point value with double precision तो यहां पर double को भी इसमें कर जया अब आगे बढ़ते हैं आगे हम देखने वाले हैं यहां पर की data type उनकी size और range के होती है सबसे बड़े data type में आप मारे पास होता है character, integer, float और double अब इनकी size के होती है character की size 1 byte होती है integer की size 2 byte होती है float की size 4 byte होती है अब character एक सो मानिस 626 लेकी की रिज होती है integer की 32 या प्रस 32 या और फ्रोड जो की decimal numbers को decimal numbers को भी और binary number को भी साहर रिजिकोड करता होगा तो 0000 अब आप देख सकते हैं और double में भी आप देखी रहे हैं तो अब धीर से आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और इस साली slide में हम बात करने वाले हैं derived data type की यानि कि ऐसा data जो basic data type से ही बनता है उनको बदल बदल का नया बनाया जाता है derived data type के माता है अब जैसे हो गया array हो गया हमारा और functions हो गया हमारे pointers हो गया है यह बदल बदल के बनाया जाते हैं अब बात करते हैं हम array की तो इस slide में array के बारे में functions parameter के बारे में briefly बात करेंगे तो array क्या होता है तो बात करते हैं some as any other language array in c stores multiple values of some data types that means we can have any array of integer character floats double ADC यानि कि अगर हमें int x लिये float y लिये float 5.0 लिये characters लिये doubles लिये जिस array में store होते हैं और यह समान data type अव्यवों का items का समूँ होता है जिसका एक ही नाम भूफ होता है वह array कहलाता है जो की एक ही नाम के शाज़ा करता है array में element present होता है उससे block characters के दारा परता है और जिसे हम array subscript करते हैं और subscript हमेसा 0 से सुरू होती है तो अब पात करते हैं functions की functions का होता है यह एक derived data type होता है हमने जानते इसको और function definition के रूप में depth करते है function का नाम user की जरूर के अनुसाथ कुछ भी रखाजा सकता है ABCD interval भी जो भी आप रख सकते जो भी आपके मन में है बट जो functions का नाम रखेंगे वो keyword से match नहीं करना चलिए यानि कि function का नाम keyword का नाम एक ही से नहीं होना चलिए 32 bytes के जो 32 keywords है जो c वे उसे functions के लिए अलग होने चलिए और एक बाद function जिन्हें एक बार बना देने के प्रश्याद अधिक बार call कर सकते है और function उसको parentheses parentheses से पहचामते है जिनमें function के argonet और parameter function की मुख्यूसिस्ता यह है कि अधिक वाइड रिटर लगड़ता है इसके बाद जैसे वाइड इंटर्फ हो गया तो यह साथ चीजे होगी तो जिसे इंग्रीश में देख लेते हैं इसको here are two types of function और हाँ जरूरी बत यह दो types को होता है c programming पहला library function होता है और दूश्रा होता है user-defined function तो जो library function होता है are the function which are the declare the c header file such as scanner, print up, gets, puts, cell, form, etc यानि कि जो header file होती है c कि हमारी उन में scan up, print up यानि कि इन सब की value पहले साही define होती है ठीक है तो यह library function कर लाता है अब जो user-defined होता है यह अलग होता है यह सी programmer room में बनाता है जैसे so that, so that he, see it यानि can use many times जो हम कई बार use करते है तो अब बात करते हैं pointer pointer गी pointer गी विसेज जेटर डाइब होता है जो कि कि किसी variable के address को इस्टोर करता है यानि कि जो मारा pointer होता है कोई variable होता है address होगया जो कि अट्रो होगया जो कि डबल हो गया उसके address को इस्टोर करता है जिसको asteric asteric gg रता है तो जिसो pointer pointer variables are are specific variable that are used to store addresses rather than value pointer syntax here is how can declare pointer अपक कम आनि बताया था n asteric t उस से microdyn तो यहाँ पर हम लेख रहा है है कि इसे निकॉलान है बनाता है जो उस प्रोग्रम को यूजर करता है तो उसका डेटाटाइप क्या होता है उसके बारे पर भी बात करती है विल और कार्ड यूजर डिफाइन डेटाइप एक्जाम्पल सर्फ डेटाइप स्वार इस्ट्रक्चर यूनियन हर स्टुडेट रोल लंबर या इसे इन सारी चीज़ों को एक बार फिर से हम देखेंगे पर श्ट्रट रोल लिए और इन्मड़ेशन ये तीनों जो होते हैं यूजर डिफाइन डेटाइप होते हैं एक बार मैं हिंगे में बता हूँ कई बार यूजर को बेसिक डेटा क्यार्टिक्ट अन्य किसी दूसरी डेटा टाइप के आप सकता होती हैं जो की अलगग अम्री बात करते हैं, Name options and Immuneration की तो बात करते हैं अगर Immuneration की इसके इंधर कदम को Species पकार के Variable को डीक्लेर कर सके है जिनके माँ एक में ही चाह्ति होते हैं अब देखेंulation relatedize enhance the readability of the code if you have integer constant in the code that can be reused और collected together we can use enums to define the constants the most common example of these days of the week तो यानि कि एक सब्सक्ता जो होता है वो इसका best example होता है और जैसे कि अगर हम बात इस्ट्रिंग ही करें तो इस्ट्रिंग पर क्रेक्टर है बहुत सारे इससे होते हैं तो यहां पर अगली बात बात पर इसके च्छख़ड बात करते हैं तो बात करते हैं अगर है तो यह अगर्याँ कि अभर्णि थी चप्क्राश मभण रिल्टी है और चिंगर्याँ तो अब हम बात थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए इस लाइड को यह खतम करते हैं और वीडियो अगर आपको यह अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना और हां अपने दोस्तों के साथ से मत करना तो अगली वीडियो में ह करता हुए इसी के साथ धन्यवाद